हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे दोस्तों कि आपके पिछले जन्म का क्या सच है और इस जन्म पर उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास और स्पेशल है क्योंकि आज ही हम आपको बताने वाले हैं आखिर क्या होने वाला है आपके साथ, किस तरह की कंडीशंस क्रिएट होने वाले हैं। स्क्रीन पर दो संदूक दिखाई दे रहे हैं, फर्स्ट ब्लू सेकंड रेड में। इन दोनों में से जो भी अट्रैक्ट करे उसे चूज़ करें, फिर देखते हैं क्या सच्चाई है आपके जीवन की, क्या है सच आपके भाग्य का, समझते हैं। देखिए, फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है, पहला नंबर जिन्होंने चूज़ करा है, सबसे पहले उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं उनके पिछले जन्म के राज, इस जन्म पर उसका क्या इफेक्ट पड़ रहा है। अगर आपने पिछले जन्म में बहुत ज़्यादा झूठ बोला, अगर आपने पिछले जन्म में किसी को धोखा दिया है बार बार, तो सबसे पहले तो आपके साथ विश्वासघात होगा, बहुत ज़्यादा विश्वासघात हो रहा है। देखिए, आपने धोखा दिया है पिछले जन्म में, जी हाँ, अभी जिन भी लोगों से आप धोखा खा रहे हैं, जिन लोगों के साथ जो विश्वासघात कर रहे हैं आपके साथ, जो लोग आपका पैसा खा रहे हैं, जिनसे मन मुटाव हो रहा है, जो आपका दिल दुखा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पिछले जन्म में आपका भी किसी ना किसी के साथ इस तरह से कुछ कंडीशंस क्रिएट हुई है, कुछ इस तरह की बातचीत हुई है, जिस वजह से आज आपके साथ ऐसा हो रहा है। देखिए, प्रकृति का नियम है एक हाथ ले और एक हाथ दे, ठीक इसी तरीके से हमारे साथ कंडीशंस क्रिएट हो रही है। हमने अगर किसी को एक हाथ से धोखा दिया है तो पिछले जन्म की जो भी कंडीशंस क्रिएट हुई है, देखिए प्रकृति का जो मैंने आपको बताया ना नियम है कि एक हाथ लेना एक हाथ देना। अगर आपने धोखा दिया आपको धोखा मिलेगा, आपने सम्मान दिया आपको सम्मान मिलेगा, आपने विश्वास निभाया है तो बदले में विश्वास ही मिलेगा। लेकिन हुआ उल्टा है, इस बार आप सही जा रहे हैं, इस बार आप सही रास्ते पर हैं, इस बार आप सही कर्म भी कर रहे हैं, आपका भविष्य सुनहरा है, आपका भविष्य बहुत अच्छा है। लेकिन फ़िलहाल हमें पुराने कर्मों के आधार पर जो कंडीशंस क्रिएट हो रही है, जो कंडीशंस हम झेल रहे हैं, उन्हें सोल्ड आउट आप कर सकते हो अगर आप पॉजिटिव वे में लो। अगर आप ये सोचो कि ये मेरी किस्मत में ही था, मैंने ऐसा किसी के साथ करा होगा इसलिए मेरे साथ ऐसा हो रहा है, ये चीज़ें अगर दिमाग में लेकर के चलोगे तो जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आनी, सब कुछ पॉजिटिव होगा। कहीं पैसे लग गए फालतू के, ठीक है, तो ये सोचिए कि इसने पिछले जन्म का कुछ उधार दिया होगा, हमने कुछ खा लिया होगा। भैया टेंशन लेने से अच्छा है कुछ दिमाग में पॉजिटिविटी लेकर के आओ।
देखिए, जब तक पॉजिटिव नहीं सोचोगे तब तक पॉजिटिव नहीं होगा, ठीक है। मोटिवेट होना पड़ेगा। हम खुद हमारे एक अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर बन सकते हैं। हमको खुद को मोटिवेट होना पड़ेगा, हम किसी और के आधार पर मोटिवेट नहीं हो सकते, ठीक है ना। जिस तरीके से मैं आपको मोटिवेट करूंगी, आप इतनी जल्दी मोटिवेट नहीं होंगे जितने आप खुद अपने आप को मोटिवेट करोगे। पहले तो ये सोचो कि तनाव नहीं लेना है, ठीक है, किसी भी तरह की टेंशन नहीं लेना है, घबराना नहीं है, जरा जरा सी बातों पे पैनिक नहीं होना है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, लोड नहीं लेना, चाहे कितना ही बड़ा टेंशन क्यों ना, चाहे कितनी ही बड़ी समस्या क्यों ना हो, हम बहुत आसानी से उस समस्या को सॉल्व कर लेंगे। क्यों कर लेंगे? क्योंकि हमारे अंदर हुनर है। हम लोगों की तरह रो रो के अपने वर्तमान को ख़राब नहीं करेंगे, हम लोगों की तरह सोच सोच के अपने वर्तमान को ख़राब नहीं करेंगे। हमने हमारा पास्ट ख़राब करा, लेकिन अगर हमने हमारा वर्तमान भी ख़राब कर दिया तो हमारा फ्यूचर ऑटोमेटिक ख़राब हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपका भविष्य संवर जाए, आपका भविष्य सुधर जाए, ये सब आपके हाथ में, आपके लेवल पर है। आप चाहे तो अपने आप में बहुत कुछ चेंज कर सकते हो, आप चाहे तो अपने आप को बहुत अच्छे से मोटिवेट कर सकते हो। ये आज जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं, आज की जो हमने वीडियो खास बनाई है, स्पेशली आपको मोटिवेट करने के लिए बनाई है। स्पेशली जो आजकल हो रहा है, जरा जरा सी बात पे गुस्सा आ जाना, जरा जरा सी बातों पे चिढ़ जाना, जरा जरा सी बातों पे टेंशन ले लेना, पैनिक हो जाना, ये कहाँ तक सही है? इससे आप अपना भविष्य, अपना भविष्य खराब कर रहे हैं। जी हाँ, प्रेजेंट तो खराब हो ही रहा, प्रेजेंट तो हो ही रहा, लेकिन आप अपना फ्यूचर भी खराब कर रहे हैं क्योंकि आप मोटिवेट नहीं कर पा रहे खुद को, आप खुद को पॉजिटिव नहीं कर पा रहे। पॉजिटिव होना पड़ेगा, हर पल हर सेकंड पॉजिटिव सोचो। अगर कोई प्रॉब्लम आ भी रही है, जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर अगर आप कहीं जा रहे हैं, कोई चालान कट गया, तो आप टेंशन में आ जाते कि यार आज तो इतना पैसा लगे, दस बार पचास बार जब तक आप उसके गुणगान नहीं गा लेते आपको चैन नहीं पड़ता। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको उस समय ये सोचना चाहिए कि हो सकता है कुछ पुराना बकाया रह गया हो जो इस जन्म में हमने इसे दे दिया, ठीक है, अच्छा हुआ गया, वो अस्पताल में चला जाता, कोर्ट कचहरी में चला जाता, इससे तो बढ़िया चालान में निपटा, इससे तो बढ़िया कम में निपटा, हो सकता कोई बड़ा खर्चा आने वाला था। तो ये चीज़ें आप सोच करके चलोगे तो जीवन में कभी कोई प्रॉब्लम, कभी कोई दिक्कत नहीं आनी। लेकिन फ़िलहाल आपको माइंडसेट करना होगा, फ़िलहाल पॉजिटिव माइंड रखना होगा, जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। समय बहुत अच्छा है, बस पिछले जन्म की कुछ दिक्कतें हैं जो आपको दे रही है। चलिए फटाफट अब सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर के लिए तो यह बहुत अच्छा मोटिवेशनल अगर आपको लगा हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
चलिए सेकंड नंबर की बात करते हैं। जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है उनके लिए मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगी कि जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर फोकस करें। लाइफ में कभी कोई ऐसा कार्य ना करें जो आपके लिए, आपके परिवार के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा हो, जो आपको टेंशन क्रिएट कर रहा हो। हमेशा सही कदम पर सही कार्य करें। पिछले जन्म की बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आपको टेंशन्स दे रही है, बहुत ज़्यादा लोड दे रही है। देखिए होता क्या है ना कि हमने प्रकृति के साथ में कभी भी कुछ ऐसी कंडीशंस क्रिएट नहीं करी है जो हमारे लिए सही हो। हमने क्या करा है, प्रकृति के साथ में पिछले जन्म में हमने लोगों के साथ विश्वासघात करा है, टेंशन्स दिए हैं, प्रॉब्लम्स दी हैं, तो हमारे साथ सही कैसे होगा, ठीक है ना। हमें अच्छे से अपने आप को मोटिवेट करना होगा, सबको मोटिवेट करना होगा, हमें थोड़ा कंसंट्रेशन अपने कार्य के प्रति बढ़ाना होगा, तभी जाकर के हम जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। बहुत अच्छा समय आपको मिला है फ़िलहाल। अगर आप अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं, भविष्य में आगे कुछ करना चाहते हैं, आप जीवन में अगर कुछ करना चाहते हैं लाइफ में, अब जाकर के अपने आने वाले जन्म को, अपने आने वाले भविष्य को अच्छा बनाना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको अच्छा करना होगा, अपने कर्मों पर ध्यान देना होगा, अपनी सोच पर ध्यान देना होगा। आपकी सोच बहुत ज़्यादा नेगेटिव होती जा रही है, आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो सबसे पहले पॉजिटिव सोचना शुरू कर दीजिए। जीवन में अगर कुछ करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, लाइफ में आ, कुछ पाना चाहते हैं, लक्ष्य है, कोई उम्मीद है, कोई टारगेट है, तो उसके लिए हमें सबसे पहले अभी वर्तमान पर ध्यान देना होगा। वर्तमान में हो क्या रहा है, हम हर छोटी-छोटी बात पर चिड़चिड़े हो रहे हैं, हमारा व्यवहार सही नहीं हो रहा है, हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहे हैं, जिस वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, बहुत ज़्यादा टेंशन आ रहे हैं हम लाइफ में। तो इन चीज़ों के लिए हमें खुद को मोटिवेट करना होगा। खुद को हम हमसे अच्छा मोटिवेशनल स्पीकर और कोई नहीं हो सकता। अगर आप चाह रहे हैं कि आपको जीवन में कुछ करना है, कुछ अच्छा बनना है, लाइफ में कुछ बहुत अच्छा पाना है, कुछ उम्मीदें हैं परिवार की आपसे जुड़ी हुई है, तो उसके लिए हमें खुद को संघर्ष करना होगा। खुद को संघर्ष करना है तो खुद को अच्छा सोचना होगा, खुद को मोटिवेट करना होगा, ठीक है ना। अगर जरा जरा सी बात पर आप पैनिक होंगे, फॉर एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम बताएं कि आप कहीं जा रहे हैं, आपकी गाड़ी ख़राब हो गई है और उस गाड़ी में कुछ पैसे लग गए, ठीक है, अगर पैसे लग गए हैं तो उसके लिए इतना ज़्यादा परेशान हो जाना, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार जितने भी लग गए, ठीक है लग गए, कोई दिक्कत नहीं, हम नेक्स्ट टाइम ध्यान रखेंगे। क्या कर सकते हैं, कोई ऑप्शन था उसके अलावा, पैसे लगाने के अलावा कोई ऑप्शन था नहीं ना, तो फिर उसके लिए इतना पैनिक क्यों ना, उसके लिए इतना घबराना क्यों, उसके लिए इतना टेंशन क्यों लेना। जो पैसा जहाँ जाना होता है, जो चीज़ जहाँ लगनी होती है, वो वहाँ जा कर के रहती है। हमारे सोचने से, हमारे टेंशन लेने से, हमारे पैनिक हो जाने से वो चेंज नहीं होता। आप ढूंढ ढूंढ के टेंशन ले लीजिए, आपका भविष्य खराब होना है, आपको प्रेजेंट को सुधारना होगा। पास्ट आपने जैसे तैसे खराब कर लिया है, लेकिन फिलहाल आप प्रेजेंट पे कंसंट्रेशन बना करके रखिए। आज की हमारी वीडियो सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए बनाई गई है, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से सुनने की कोशिश करिएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। हमने आज आपको यही बताया कि किस तरह से हमारे जीवन में हम खुद अपने लाइफ को चेंज कर सकते हैं, अपनी लाइफ में कुछ इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, जय श्री राम।